तो VBA micro Programming की हमारी इस रेंज की क्लासेस में हम बात करेंगे कि किसी पर्टिकुलर एरिया को सिलेक्ट कैसे करते हैं। तो लास्ट टाइम मैंने बताया था सिलेक्ट करने के लिए हम लिखते हैं range A one dot select या cells one comma one dot select. अब बात करते हैं एक एरिया कैसे करेंगे, जैसे ए वन से लेके के ट्वेंटी तक सेलेक्ट करना है तो दो मेथड है। जैसे हम लोग एक फॉर्मूला लगाते हैं ना Excel में सम वगैरह का, जैसे आप सम वगैरह का फॉर्मूला लगाते हैं तो जो एड्रेस आता है, तो सेम तरीके से लिख सकते हैं कि रेंज ए वन से कॉलन के ट्वेंटी और डॉट सेलेक्ट। अब सिलेक्टेड एरिया कॉपी करना है तो सिलेक्टेड एरिया को सिलेक्शन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सिलेक्शन। तो सिलेक्शन डॉट कॉपी आप कर सकते हैं, जो भी करना चाहे कर सकते हैं। और एक सेल को एक्टिव सेल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एक्टिव सेल। एक सेल सेलेक्ट हुआ उसको एक्टिव सेल कहा जाता है। तो सिलेक्शन करने का एक और तरीका है, वो है हमारा range A one comma K twenty. इसको वीबीए का मेथड कहा जाता है कि हमने स्टार्टिंग में एक ऊपर में यहाँ पे कर्सर रखा, अपने कीबोर्ड का शिफ्ट की को प्रेस किया और सबसे लास्ट में कर्सर रख दिया। तो पूरा का पूरा जो data है, ये पूरा का पूरा data हो जाएगा सिलेक्ट इसके बीच का। तो वीबीए पे जब इसको करते हैं, ठीक है, इसके लिए जब इसको हम डायनेमिक करते हैं तो इसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन हम बात करते हैं कि जब मुझे पूरी की पूरी रेंज सेलेक्ट करनी हो तो कैसे करूंगा। कंट्रोल ए जो हम लोग करते हैं यहाँ पे, तो सबसे पहले जानिए कंट्रोल ए करने की जरूरत क्या पड़ती है। तो होम मेनू बार के अंदर जब जाते हैं आप एडिटिंग में और फाइंड एंड सेलेक्ट के अंदर जो गो टू स्पेशल होता है, इसमें जो एक करंट रीजन होता है, यही होता है आपका कंट्रोल ए। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा range A one dot current region dot select करना, कॉपी करना, जो करना चाहते कर सकते हैं। तो कंट्रोल ए प्रेस कर लेगा। देखिए पूरी की पूरी सीट को सिलेक्ट करनी है तब क्या होगा, तो पूरी की पूरी शीट को सिलेक्ट करने के लिए लिखेंगे सेल्स डॉट सेलेक्ट, मतलब ए वन और ए के ऊपर जो ट्रायंगल है उस पर क्लिक कर देता है, तो पूरा का पूरा सेल्स सिलेक्ट हो जाता है। अब हम बात करते हैं कर्सर को मूव करने की। मुझे ऊपर से नीचे डायरेक्ट यहाँ पे कर्सर लाना है, तो कैसे लाएंगे, तो उसके लिए इसको ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसी पे प्रोजेक्ट है हमारा।
तो यहाँ है रेंज, रेंज में हमने लिखा ए वन से ए वन और हमने डॉट एंड लगाया। एंड लगाने के बाद अगर मैं यहाँ पे Excel डाउन करके डॉट सेलेक्ट कर देता हूँ तो क्या होगा कि कर्सर ऊपर से नीचे आ जाएगा, डाउन। उसी तरह से लेफ्ट राइट अप कर सकते हैं कि range A one dot end Excel to left dot select, range K one dot end, हाँ सॉरी यहाँ पे dot end Excel to right dot select. इस तरह से हम करते हैं। लेकिन छोटी सी प्रॉब्लम होती है कि अगर बीच में से मान लीजिए ऊपर वाले हम कोड की बात करें कि मुझे data के सबसे लास्ट में जाना है, हमें कहाँ जाना है, data के सबसे लास्ट में जाना है, तो हमने इस कोड का यूज किया। बट प्रॉब्लम क्या होगा कि data में कहीं पे कुछ ब्लैंक हो, जैसे कि यहाँ आप देख पा रहे हैं कि हाँ ब्लैंक है, तो क्या होगा कि ये ऊपर से यहाँ नीचे यहीं पे रुक जाएगा कर्सर, नीचे नहीं जाएगा। तो क्या करें, एक सिंपल से मेथड अपनाएंगे कि हम यहाँ पे ए पैंसठ हजार पे जाएंगे, एंड प्रेस करेंगे और वहां से कंट्रोल अप करेंगे तो लास्ट में पहुंच जाएंगे। तो सेम चीज यहाँ पे हम लिखेंगे रेंज ए पैंसठ हजार dot end XLS up dot select. अब बात करते हैं ऑफसेट की। मान लीजिए हटा देते हैं, नहीं है, ब्लैंक नहीं है मान लीजिए, तो जब नीचे से हम ए कर्सर करेंगे, डाउन करेंगे, मतलब कि ए लाइन जब रन करेंगे तो क्या करेगा, कर्सर लास्ट में आ जाएगा। लेकिन मुझे लास्ट की अगली ब्लैंक रो चाहिए, तो इसके लिए क्या करेंगे, तो इसके लिए जो कोड हमने लिखा है सेम कोड लिखेंगे, बट इसमें लगाएंगे ऑफसेट और one row zero column dot select. तो क्या होगा कि ऊपर से यहाँ नीचे आएगा, फिर ऑफसेट उसको एक रो नीचे चला जाएगा। तो जीरो कॉलम, अब मान लीजिए मुझे अगला कॉलम चाहिए तो यहाँ पे वन रो हो जाएगा, two row, two two column, three column, four column, जो नंबर लिखेंगे उतना रो कॉलम आगे पीछे होगा। पीछे के लिए माइनस और आगे के लिए प्लस में हम लिखेंगे। अब मुझे सिलेक्शन भी करना है, इसमें करते हैं control shift right and down करते data सिलेक्ट हो जाता है। तो इसको कैसे करेंगे, तो इसको करने के लिए हम लिखेंगे कि रेंज ए वन हमारा स्टार्टिंग हो गया, फिर यहाँ लिखते हैं रेंज ए वन से एंड, सॉरी एंड होगा, dot and Excel to left dot select. तो हमने क्या किया, यहाँ पे हमने इस वाले मेथड का इस्तेमाल किया, किसमें, स्टार्टिंग और एंडिंग। ए वन हमारा फिक्स है जो कि स्टार्ट है, लेकिन एंड फिक्स नहीं है, तो एंड यहाँ पे एंड भी चाहिए कॉमा करके, तो एंड हमने इस कोड से ले लिया। यहाँ पे हमने क्या किया, दो कोड को मर्ज किया, दो कोड को क्या किया, मर्ज किया। और फिर ये, ये क्या करेगा आपको, ये आपका इसका यूज कर लेगा। फिर मुझे नीचे लेके आना है तो क्या लिखेंगे, रेंज ए, ए नहीं होगा माफ कीजिए, यहाँ पे सिलेक्शन, कि जो सिलेक्टेड एरिया है वहां से select, selection dot and Excel down dot select. ये क्या करेगा, अगर हम मान लीजिए एफेक्ट करते हैं यहाँ पे स्टेप इन्फो और इसको रन करते हैं और यहाँ से इस एरो निशान को उठाते हैं, हम कल बताया था ना आपको, और यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और फिर एफेक्ट करते हैं, सिलेक्शन नहीं हुआ। अच्छा, एक टू लेफ्ट हमने गलत कर दिया, यहाँ पे टू राइट होगा, Excel टू राइट, और यहाँ पे ऊपर रखते हैं। अब देखिए सिलेक्ट हो जाएगा, सिलेक्ट हो गया और फिर सिलेक्शन को डाउन कर लिया। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि ये यहाँ भी ब्लैंक होता है, यहाँ भी ब्लैंक होता है, तो उस केस में सिलेक्शन मुश्किल हो जाती है। तब यहाँ पे हम करते हैं एक सिंपल सा मेथड, हम यहाँ लिखते हैं R equal to range A पैंसठ हजार या दस लाख, हम पैंसठ हजार लिखते हैं ताकि टू वन थ्री पे भी चल जाए, एक्सेल फ़ाइल पे भी, XLS up dot रो, तो जो ट्वेंटी रो है इसका रो नंबर are पे स्टोर कर देगा। देन हम C equal to range X F D one dot and Excel to left, यहाँ लेफ्ट होगा, डॉट कॉल। तो क्या करेगा कि सबसे पहले ए यहाँ पे ए पैंसठ हजार रो पे जाएगा, फिर एंड कंट्रोल के साथ अप एरो प्रेस करेगा तो ए ऊपर आ जाएगा और इसका रो नंबर ट्वेंटी आर पे स्टोर कर देगा। बोले आर क्या है? आर एक वेरिएबल है, टेम्परली सेविंग लोकेशन। जैसे मैथमेटिक्स में आप एक्स वाई जेड लेते हैं, ऐसे भी यहाँ पे हम टेम्परली सेविंग लोकेशंस ले सकते हैं।
फिर हमने लास्ट में गए एक्स एफ डी वन, मतलब कि इसके कॉलम का लास्ट आप देख सकते हैं एक्स एफ डी वन, और यहाँ से कंट्रोल लेफ्ट की प्रेस किया तो क्या आ गया के कॉलम, और के कॉलम का जो काउंट है जो कि है हमारा 11 आ गया। तो आर हमारा 11 है, आर हमारा 20 है, सी हमारा 11 है। तो हम इसको data कैसे सिलेक्ट करेंगे? तो हमें स्टार्टिंग पोजीशन तो पता है कि ए वन, और एंडिंग पोजीशन में मैं यहाँ मेरे पास R one C one reference है, रो एंड कॉलम दो है, दोनों जो है नंबर्स में है। तो हमने बताया कि जब नंबर्स में हो तो हम क्या यूज करते हैं, सेल। तो यहाँ पे लिखेंगे सेल्स, सेल्स में हम देंगे R row and C comma और कॉमा डॉट सेलेक्ट। तो ये कैसे भी data को सिलेक्ट कर ले। तो data सिलेक्शन करने आ गया, कोई डाउट इसमें? किसी को डाउट है कोई कोड में?
नहीं नहीं नहीं, ठीक है।
तो चलिए एक प्रोजेक्ट को करते हैं हम यहाँ पे, ठीक है, एक प्रोजेक्ट। तो मैं अभी यहाँ छोटा सा बना रहा हूँ, बट आप एक बड़ा सा बनाइएगा। मैं दो शीट बनाता हूँ, पहला है मेरा फॉर्म, पहला क्या है फॉर्म है, और दूसरा क्या है मेरा data है। और मैं छोटा सा फॉर्म मैं ऐसे ही बना लेता हूँ, बट आप एक अच्छा फॉर्म बनाएंगे, ठीक है। तो मैंने बोला कि मैंने यहाँ पे एक फॉर्म टाइप का बना दिया जिसमें रोल नंबर, सिटी, अमाउंट डालेगा और फिर उसी हिसाब से उसी से वो आपका यहाँ एक बटन बनाऊंगा और जैसे ही बटन पे क्लिक करूंगा ये इसका data data शीट में आना चाहिए। सिर्फ data ही नहीं आना चाहिए, एक आईडी जनरेट होनी चाहिए, डेट आना चाहिए, टाइम आना चाहिए, फिर नेम, फिर सिटी, फिर अमाउंट आना चाहिए, और हर बार एक के नीचे एक के नीचे एक के नीचे आना चाहिए। प्रॉब्लम समझ में आया सबको? हेलो, हमें करना है क्या समझ में आया? हरिओम जी समझ में आया आपको सर कि हमें करना क्या है?
यस सर आ गया।
देखिए सबसे पहले क्या होता है कि Programming करते समय हमें रिक्वायरमेंट पता होना चाहिए कि हमारा रिक्वायरमेंट क्या है। अगर रिक्वायरमेंट को सही से पता नहीं है तो फिर मुश्किल होगा, ठीक है ना। तो हमने अब चलिए इसका कोडिंग करते हैं। सबसे पहला हमने बोला कि ऑटोमेटिक आईडी जनरेट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? Automated ID.
ऑटोमेटिक आईडी जनरेट होना चाहिए। तो ऑटोमेटिक आईडी कैसे जनरेट होगा? तो Excel में हम मैक्स का फॉर्मूला लगाते हैं। किसका? मैक्स, MAX, मैक्स। और हम कॉलम ए को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करते हैं। अब जैसे यहाँ पे कुछ भी आएगा तो उसका मैक्सिमम नंबर मुझे दिख जाएगा। अब मैक्सिमम नंबर एक जोड़ देंगे तो नेक्स्ट आईडी मिल जाएगा। क्या? तो प्रॉब्लम ये है कि मैक्स लगेगा क्योंकि मैक्स तो सपोर्ट भी नहीं कर रहा है। तो जब भी कोई फॉर्मूला लगाना होता है तो एक वेरिएबल चाहिए, तो एक आईडी हम ले लेते हैं वेरिएबल, जैसे कि ऊपर हमने आर वन सी लिया हुआ है। फिर यहाँ लिखते हैं एप्लीकेशन, क्योंकि मैक्स डायरेक्ट सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो application dot worksheet function dot max, और यहाँ पे हम देते हैं रेंज ए कॉमा ए। अब यहाँ पे एक छोटी सी प्रॉब्लम आ गई, ए कॉमा ए तो किसका ए कॉमा ए, क्योंकि हम जब इस प्रो वन को रन करेंगे तो यहाँ पे फॉर्म पे एक बटन बनाएँगे ना, उस पे करेंगे क्या सर? चलिए बटन बना ही देते हैं। तो डेवलपर टैब में जाते हैं और यहाँ पे एक बटन लेते हैं और यहाँ पे बटन को ड्रैग करते हैं। ड्रैग करते ही micro साइन करने के लिए बोला तो प्रो वन को सिलेक्ट करके ओके कर दिया और यहाँ पे हम कर देते हैं सेव। ठीक है, तो अब इस पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करते क्या होगा कि इसी कॉलम ए का मैक्सिमम निकाल देगा, क्योंकि हमने सीट यहाँ दिया नहीं। तो यहाँ हमें सीट का रेफरेंस देना होगा, सीट के रेफरेंसिंग मुझे स्टाइल में, जैसे कि बताया था मैंने आपको कल, data डॉट, समझे? तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू अब क्या होगी, यहाँ पे आ जाएगी। अब इस मैक्सिमम वैल्यू को मुझे यहाँ पे पुट करवाना है, तो क्या करेंगे इसके लिए, एक के नीचे एक के नीचे करवाना है। तो हमने अभी जो समझाया ए आपका मेथड, इसी मेथड को लेते हैं विथ, विथ ऑफसेट। क्या करेंगे, विथ ऑफसेट। तो यहाँ लिखते हैं XLS up dot offset one comma zero. अब वन कॉमा जीरो क्यों दिए सर?
एक शीट excel ब्लैंक रहेगा नीचे।
हरिओम जी आप बताएँगे?
हाँ सर, अगर data में गैप रहा तो उसके लिए।
कहने का मतलब ये है कि ये जो एंड जो है वो क्या करेगा, कर्सर को यहाँ ला देगा ना। अब यही पे हम data चेंज लगवा देंगे तो data चेंज हो जाएगा ना। हमें तो नई data एंट्री करनी है तो कर्सर को नीचे लाना है ना, तभी यहाँ नई data एंट्री होगी ना। क्या सर?
तो सेम इसी तरह से जब नीचे से ऊपर जाएगा तो आईडी पे चला जाएगा। अब एक सेल नीचे आएँगे तब यहाँ पे वन टाइप करेगा, नहीं तो क्या करेगा, आईडी पे ही वन डाल देगा, अब ऐसा आईडी पे ही वन डाल देगा, ठीक है। इसलिए हमने यहाँ पे किया आईडी प्लस वन, मतलब कि मैंने इस कॉलम की पहले से जो नंबर है उसकी मैक्सिमम निकाल लिया, उसमें प्लस वन करके नेक्स्ट नंबर यहाँ टाइप कर दिया। बट प्रॉब्लम वही है कि सीट रेफरेंस तो दिया ही नहीं, तो यहाँ पे आप शीट्स और शीट में हम दे देते हैं data डॉट। अब मुझे अगली कॉल, अब यहाँ पे क्या ए लाइन क्या करेगा, ये पहला लाइन क्या करेगा कि कॉलम सीट data शीट के कॉलम ए की मैक्सिमम निकाल के आईडी पे डाल देगा। फिर ए क्या करेगा कि ए यहाँ पे ए टू पे जाएगा, मतलब कि जो एक नेक्स्ट ब्लैंक पे जाएगा और जो आईडी का है उसमें प्लस वन करके वन इसने डाल दिया। अब मुझे यहाँ पे डेट डलवाना है, तो हम इसी लाइन को करते हैं कॉपी, यहाँ करते हैं पेस्ट। अब इस बार जो है ऑफसेट में हम यहाँ पे रो जीरो एंड कॉलन वन कर देते हैं, मतलब कि ए पैंसठ हजार से ऊपर जाएगा और इस बार ऑफसेट इसको नीचे नहीं लाएगा, इसको आगे ले जाएगा। कहाँ ले जाएगा? अगली अगली वैल्यू में। फिर यहाँ पे हम डेट डाल देंगे, तो डेट डालेंगे तो system डेट चल जाएगा। फिर यहाँ पे हम यहाँ से सेम कॉपी पेस्ट किया मैंने और ये जीरो के यहाँ जीरो ही रहेगा। अब यहाँ वन के जगह पे टू होगा, मतलब कि यहाँ नीचे से ऊपर आएगा और ऊपर आने के बाद जीरो वन टू यहाँ टाइम पे जाएगा और यहाँ हम क्या डाल देंगे, टाइम डाल देंगे, तो टाइम से टाइम डल जाएगी, ठीक है। फिर मैं यहाँ दो को करूंगा तीन और तीन करने के बाद यहाँ हम रेंज जो है डालेंगे कि रेंज और हमारा कौन सा है इसमें फॉर्म में, ये हमारा बी थ्री, तो रेंज बी थ्री और बी थ्री के क्या लेंगे, वैल्यू लेंगे। कल बताया था आपको मैंने कि बी थ्री का वैल्यू लिया जाएगा, समझे? बी थ्री का वैल्यू ले। अब आप लोग पूछे,
सर एक क्वेश्चन था इस पे। अ, सर हमने जो बी थ्री अभी लिखा है, हम कहीं ये जो टैब है फॉर्म ये कहीं असाइन नहीं करेंगे system को आइडेंटिफाई करने के लिए?
हाँ यही मैं यही मैं आपको समझाने वाला था। अब बताइए जो ए प्रो वन micro है इसको रन कैसे करेंगे हम?
अच्छा।
रन करते समय क्या सिचुएशन होगी?
हम बटन पे क्लिक करके रन करेंगे ना।
हम्म।
सर ये बटन पे क्लिक करने के बाद एक क्लियर का भी एक हमें बनाना पड़ेगा कि ये data क्लियर हो जाए।
हाँ वो बता कर लेंगे। बटन पे क्लिक करने के लिए हमें तो फॉर्म फॉर्म सीट पे आना ही पड़ेगा ना, क्या सर?
हम्म।
तो जब micro रन होगा उस समय सिचुएशन हमारा रहेगा कि भाई फॉर्म सीट ही एक्टिवेट है तो क्यों डालें। हालाँकि इसे डाल सकते हैं, डालने से खराबी नहीं होती, नहीं भी डाल सकते, ठीक है,
अच्छा। अच्छा अच्छा, ठीक ठीक, क्लियर।
समझ गए?
हम्म, बिल्कुल।
अब मैं चाहता हूं कि इसको क्लियर करना, तो हम सेम क्या करेंगे क्लियर करने के लिए, यहाँ क्लियर करने के लिए लिखेंगे रेंज और इन्वर्टेड कोमा में multiple selection, multiple cell selection, मतलब मुझे एक साथ कंट्रोल करके कई सारे शीट सेल सेलेक्ट करने हैं, तो इसका कोड क्या होगा? उसका कोड होगा कि इन्वर्टेड कोमा के अंदर में सारा लिख दीजिए कि B three comma B six comma B nine, but merge नहीं होना चाहिए, मर्ज होगा तो दिक्कत होगा, फिर वन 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 करना पड़ेगा। डॉट क्लियर कंटेंट्स, और फिर एक मैसेज देते हैं एम एस जी बॉक्स, यहाँ लिखते हैं data have save, समझे? अब चलिए एक टेस्ट लेते हैं। हमने यहाँ हाँ पहले एक बार data शीट में जाके जो पहले से ए वन है उसको कर देते हैं रिमूव, और हम आते हैं फॉर्म पे, यहाँ लिखते हैं पूजा, सिटी में दिल्ली, और हम क्या कर दिए अमाउंट फाइव, और हम यहाँ जैसे सेव पे क्लिक करेंगे क्लीन हो गया और आ गया मैसेज data have saved. और जाके देखिए data शीट में ये आपका data डेट और टाइम के साथ आपका हो गया सेव, ठीक है, और फॉर्म भी क्लियर हो गया। अब चलिए इसमें दूसरी एंट्री करते हैं। मान लीजिए यहाँ पे लिखते हैं मोहन, सिटी दे देता हूँ नोएडा, और अमाउंट डाल देता हूँ इस बार फोर्टी फाइव हंड्रेड। अब मैं करता हूँ सेव एंड ओके। देखिए data में जाके आई नंबर टू आ गया, डेट टाइम चेंज हो गया, कौन सा time change, Mohan Noida and five thousand. अब मुझे हरिओम जी और बाकी लोग जो भी है, पवन जी, वेंकट जी, बताइए कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, कुछ समस्या है कोड में समझने में?
नहीं सर, समझा सर।
आपको योगेश जी, वेंकट जी आपको?
नहीं सर, आगे समझ।
हरिओम जी समझ में आ गया ना आपको सर?
सर ये सेव करने के बाद ऑटोमेटिकली कंटेंट क्लियर हो जाएगा ना सर मतलब जो रेंज में डाला है
हाँ।
हाँ, क्लियर कंटेंट कोड लाया ना मैंने यहाँ पे, नहीं डाला, देखा नहीं आपने?
कि अच्छा ओके।
इसके बाद चाहते हैं कि फाइल भी आपका सेव हो जाए तो क्या करेंगे, यहाँ लिख देंगे एक्टिव वर्क बुक डॉट सेव, तो क्या हो जाएगा, आपका फाइल भी
हम्म। हम्म।
सेव हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे आपको ऐसा लगता है कि आपका data पैंसठ हजार से भी ऊपर जा सकता है, तो यहाँ आप पांच लाख दस लाख का भी दे सकते हैं।
ठीक हो जाएगा।
ठीक है,
हाँ।
समझे? बस ध्यान रखिएगा कि अगर यहाँ आपने मर्ज वगैरह कर दिया तो फिर प्रॉब्लम होगी। फिर क्या होगा, प्रॉब्लम क्या होगा? प्रॉब्लम ये होगा कि फिर आपको यहाँ वन बाय वन करने पड़ेंगे, इकट्ठा मर्ज क्लियर नहीं होगा। ठीक है, और क्लियर कंटेंट कीजिएगा, क्लियर मत कीजिएगा। क्लियर करेंगे तो इसका फॉर्मेटिंग वगैरह भी गायब हो जाएगा। ठीक है, अब आप बोल रहे होंगे आ, कि मैसेज मुझे ये, ये जो हमने बटन पे असाइन किया तो यहाँ पे क्लिक किया और असाइन कर दिया।
हम्म।
देखिए मेरे पास कुछ अपना खुद का बटन है, डिजाइन है, मैंने कहीं से पिक्चर कॉपी किया है या इलिस्ट्रेशन डाल रखा है, तो उस पर कैसे करेंगे? जैसे मैंने यहाँ पे बनाया, राइट, यहाँ पे मैं लिख दिया data सेव। ठीक है, और मैं चाहता हूं कि इसके ऊपर, इसके ऊपर हमारा मेरा micro रखो। कैसे करेंगे सर, कुछ आइडिया है?
Sir right click assign macro.
जी हाँ, राइट क्लिक करेंगे और असाइन micro, और फिर जो micro चाहिए वो असाइन कर लेंगे।
साइन।
ठीक है, अब कुछ लोग बोलेंगे कि सर डेवलपर में ऑलरेडी एक बट यहाँ दिया हुआ है, ये आपका नीचे एक्टिव कंट्रोल, इसे बटन है, हाँ, आप ये बटन भी यूज कर सकते हो, लेकिन जब ये बटन यूज करोगे तो फिर micro असाइन नहीं होगा।
हम्म। हाँ।
अब इस पे कमांड बटन है, इस पे डबल क्लिक करना होगा और जो micro है, क्या नाम है micro का, प्रो अंडरस्कोर वन, राइट, ये है ना,
हाँ।
P R O underscore one, बस इस micro का नाम लिख दीजिए। ठीक है, लेकिन अभी भी आपका micro वर्क नहीं कर रहा है। क्यों नहीं वर्क कर रहा है? कर तो रहा है, सॉरी, वर्क इस पे वर्क नहीं कर रहा है, अब कर रहा है। क्या होता है कि करने के बाद आपका एक डिजाइन मोड में चला आता है। किसमें चला आता है? डिजाइन मोड। तो अब मुझे इस, इस बटन पे कुछ एडिट वेडिट करनी है तो कैसे करेंगे? तो डायरेक्ट क्लिक हो रहा है ना सर, तो एडिट करने के लिए सिंपल डेवलपर में इस डिजाइन मोड दिख रहा है आपको, इसको एक्टिव कर देंगे।
हाँ।
अब इसके अंदर से मुझे अगर टेक्स्ट एडिट करना है तो यहाँ पे एडिट टेक्स्ट और इसके अंदर डालेंगे, ठीक है, सेव, और फिर डिजाइन मोड को हटा देंगे, तो अब वर्क करेगा। लेकिन इसका यूज बहुत कम करते हैं क्योंकि जनरली है तो इसका क्यों यूज करें। हाँ, इस पे स्पाइन बटन वगैरह है और इसका यूज हम लोग कभी-कभी करते हैं, बाकी सब तो नॉर्मल है, ठीक है।
हम्म। सर कोड लिखने का तरीका हर एक का अलग हो सकता है क्या?
क्या देखिए, जो Programming जो आपने लिखा है ना यहाँ पे, जो Programming आप लिखे हो ये हर जगह सेम होती है।
हाँ।
अब इस Programming को परफॉर्म कराने का तरीके अलग-अलग होते हैं।
अच्छा।
जैसे कि हमने अब मुझे इस micro को रन, रन करना है, तो हमने यहाँ पे जाके या इस बटन पे जाके क्या लिख दिया, लिख दिया सिर्फ micro नेम, तो कॉल हो जाएगा। बाकी Programming सेम होती है, Programming कोई चेंजिंग नहीं होता, हर जगह सेम होती है, बस ऑब्जेक्ट चेंज होते हैं।
हम्म।
जैसे मान लीजिए data मुझे आ, किसी सीएल से नहीं चाहिए, मुझे यूजर फॉर्म से चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पे यूजर, यूजर फॉर्म का लिंक आ जाएगा।
अच्छा। हाँ।
दूसरा ये चीज बदलता है, और दूसरा चीजें बदलती है आपकी कि आपका जो micro का परफॉर्म कहाँ से करवाना है।
हम्म।
जैसे मुझे बटन पे क्लिक करवाना है, शॉर्टकट पे करवाना है, क्या बटन में भी हमारा अलग बटन, बट अलग तरह का बटन है, तो उस पे आपका ये चीजें चेंज होती है, बाकी Programming चेंज नहीं होती है,
हम्म। ठीक है।
ठीक है ना।
हाँ।
अब आप लोगों को टास्क है, टास्क क्या है कि आप लोग इसी Programming को रेफरेंस में ले।
हम्म।
अभी हमने क्या किया, एक फाइल से दूसरे, एक शीट से दूसरे शीट पे data हमने ट्रांसफर करवाया ना सर।
हाँ।
अब आपको क्या करना है कि आपका फॉर्म एक फाइल वन में है और data फाइल टू में है। फॉर्म वन पड़ा है डेस्कटॉप पे और फॉर्म पड़ा है डेस्कटॉप पे, फाइल वन फॉर्म, और data जो है पड़ा है आपका डी ड्राइव, सी ड्राइव, किसी एक ड्राइव।
हम्म।
अब आपको फॉर्म में फॉर्म फिल करके सेव पे क्लिक करना है और data form, form file one जो फॉर्म है उससे फाइल टू जो data है उसके अंदर चला जाना चाहिए।
करें। हम्म। अच्छा।
समझ में आया कि नहीं? हरिओम जी समझ में आया आपको?
ठीक।
योगेश जी, वेंकट जी,
हाँ सर।
हाँ सर, आ गया।
तो आपको क्या करना है कि आपको इस ये एक ही सीट में सेपरेट कर देना, अलग-अलग फाइल कर देनी है, ठीक है। तो आज की।